lucent modern history का one of the important topic है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण संगठन एवं संस्थाएँ। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है एशियाटिक सोसाइटी। तो एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना 1784 में किसने की थी? विलियम जोन्स ने। एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना 1784 में विलियम जोन्स ने की थी। आत्मीय सभा, इसकी स्थापना 1815 में राजा राममोहन रॉय ने की थी। राजा राममोहन रॉय ने कब? 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की थी। वेदांत कॉलेज, वेदांत कॉलेज की स्थापना 1825 में किसके द्वारा की गई थी? राजा राममोहन रॉय के द्वारा। वेदांत कॉलेज की स्थापना 1825 में राजा राममोहन रॉय के द्वारा की गई थी। युवा बंगाल आंदोलन, मतलब यंग बंगाल मूवमेंट भी बोला जाता है, युवा बंगाल आंदोलन, ये 1826 में इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? Henry Louis Vivian Derozio. Henry Louis Vivian Derozio के द्वारा 1826 में युवा बंगाल आंदोलन की स्थापना की गई थी या शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट देखते हैं ब्रह्म समाज। तो ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में किसने की थी? राजा राम मोहन रॉय ने। राजा राम मोहन रॉय ने 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। तत्वबोधिनी सभा की बात करें तो 1839 में देवेंद्र नाथ ठाकुर ने, देवेंद्र नाथ ठाकुर ने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा, ब्रिटिश सार्वजनिक सभा 1843 में दादा भाई नौरोजी द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। ब्रिटिश सार्वजनिक सभा की स्थापना कब हुई थी? 1843 में किसके द्वारा? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। परमहंस मंडली, परमहंस मंडली की स्थापना 1840 में गोपाल हरि देशमुख के द्वारा की गई थी। तो परमहंस मंडली की शुरुआत 1840 में गोपाल हरि देशमुख, गोपाल हरि देशमुख के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट है रहनुमाई माजदायन सभा। तो रहनुमाई माजदायन सभा जो है वो 1851 में इसकी स्थापना दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी। रहनुमाई माजदायन सभा 1851 में स्थापना की गई दादा भाई नौरोजी के द्वारा। बालिका विद्यालय की बात करें तो 1851 में जो है ज्योतिबा फुले के द्वारा बालिका विद्यालय की स्थापना की गई थी। मोमडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी, तो यहाँ पर मोमडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी है, थोड़ा ध्यान रखिएगा, मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज नहीं है ये, ये है मोमडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी। 1863 में इसकी स्थापना अब्दुल लतीफ़ के द्वारा की गई थी।
नेक्स्ट है साइंटिफिक सोसाइटी। साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना 1864 में सर सैयद अहमद खां के द्वारा की गई थी। साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना 1864 में सर सैयद अहमद खां के द्वारा की गई थी। East Indian Association, East Indian Association की बात करें तो 1866 में दादा भाई नौरोजी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी ईस्ट इंडियन एसोसिएशन की। पूना सार्वजनिक सभा, पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1867 में एम जी रनाडे यानी महादेव गोविंद रनाडे के द्वारा की गई थी पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना 1867 में। नेक्स्ट है प्रार्थना समाज। तो प्रार्थना समाज की स्थापना जो है 1867 में प्रार्थना समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? केशव चंद्र के सहयोग से। केशव चंद्र जी ने जो थे उन्होंने सहयोग दिया था। और स्थापना किसके द्वारा की गई? एम जी रनाडे, आत्माराम पांडुरंग और देवेंद्रनाथ ठाकुर। इसमें और भी लोग शामिल थे, लेकिन प्रमुख नाम आता है प्रार्थना समाज की स्थापना के लिए वो एम जी रनाडे, आत्माराम पांडुरंग, देवेंद्रनाथ ठाकुर का आता है। 1867 उनके द्वारा स्थापना की गई और सहयोग किसने दिया था? केशव चंद्र सेन ने अपना सहयोग दिया था। वेद समाज की बात करें तो वेद समाज भी 1867 में इसकी स्थापना की गई है। यहाँ पर आचार्य केशव जो चंद्र सेन थे उन्होंने स्वयं की है इसकी स्थापना। वेद समाज की स्थापना 1867 में किसने की है? आचार्य केशव चंद्र सेन ने। सत्य शोधक समाज, सत्य शोधक समाज बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है ये एग्जाम्स में, डिफरेंट एग्जाम्स में। तो 1873 में इसकी स्थापना ज्योतिबा फुले ने की है। सत्य शोधक समाज की स्थापना 1873 में ज्योतिबा फुले ने की है। यहाँ पर है Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College. अब यहाँ पर ये ओरिएंटल कॉलेज की बात की गई है तो Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College की स्थापना 1875 में सर सैयद अहमद खान ने की थी। Aligarh Mohammedan Anglo Oriental College स्थापना कब की गई है? 1875 में। किसके द्वारा? सर सैयद अहमद खां के द्वारा। आगे है इंडियन लीग। तो इंडियन लीग की स्थापना की अगर हम बात करें तो इंडियन लीग की स्थापना 1875 में शिशिर कुमार घोष ने की थी। इंडियन लीग की स्थापना 1875 में शिशिर कुमार घोष ने की थी। आर्य समाज की स्थापना 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती ने की है। आर्य समाज की स्थापना 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती ने की है। इंडियन एसोसिएशन की स्थापना, इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 में आनंद मोहन बोस और सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने की थी। तो इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 में आनंद मोहन बोस और सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने की थी। थियोसोफिकल सोसाइटी की बात करें तो थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना 1882 में मैडम ब्लावट्स्की और कर्नल एलकोट ने की थी।
मैडम ब्लावट्स्की और कर्नल एलकोट ने 1882 में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना की थी। United Indian Committee, United Indian Committee की स्थापना 1883 में व्योमेश चंद्र बनर्जी, यानी डब्ल्यू सी बनर्जी भी बोलते हैं इन्हें, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने 1883 में यूनाइटेड इंडियन कमेटी की स्थापना की थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस 1885 में इसकी स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई है। ए ओ ह्यूम के द्वारा 1885 में की गई थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना। आगे है कि Bombay Presidency Association, Bombay Presidency Association की स्थापना कब की गई है? 1885 में। किसने की है? फिरोज शाह मेहता, तैलंग और तैयब जी। तो इनके नाम प्रमुख यहाँ पर। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना 1885 में फिरोज शाह मेहता, तैलंग और तैयब जी ने की है। फिरोज शाह मेहता, तेलंग और यहाँ पर ये तैयब जी मतलब बदरुद्दीन तैयब जी। नेक्स्ट है वेलूर मठ। वेलूर मठ की स्थापना 1887 में स्वामी विवेकानंद ने की थी। वेलूर मठ की स्थापना 1887 में किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने। Indian Social Conference, Indian Social Conference की स्थापना 1887 में महादेव गोविंद रानाडे ने की थी। इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना कब? 1887 में किसने की है? महादेव गोविंद रानाडे ने। शारदा सदन, जो शारदा सदन है वो 1889 में रमाबाई जो थे, रमाबाई रानाडे, उनके द्वारा इनकी स्थापना की गई थी शारदा सदन की 1889 में रमाबाई के द्वारा। रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना 1897 में स्वामी विवेकानंद ने की है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना 1897 में स्वामी विवेकानंद ने की है। अभिनव भारत संस्था, तो अभिनव भारत संस्था की स्थापना 1904 में किसने की है? विनायक दामोदर सावरकर ने। विनायक दामोदर सावरकर ने। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने की है। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने की है। मुस्लिम लीग की बात करें तो मुस्लिम लीग की स्थापना कब? 1906 में। 1906 में किसके द्वारा की गई थी? आगा खां और सलीमुल्ला खां। तो मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में आगा खां और सलीमुल्ला खां के द्वारा की गई थी। अनुशीलन समिति 1907 में, जो बंगाल में स्थापना की गई थी अनुशीलन समिति की 1907 में किसने की थी? बारिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त ने। बारिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्त ने 1907 में अनुशीलन समिति की स्थापना की थी। सोशल सर्विस लीग जो है उसकी स्थापना 1911 में श्री नारायण मल्हार जोशी ने की थी। सोशल सर्विस लीग की स्थापना 1911 में श्री नारायण मल्हार जोशी के द्वारा। विश्व भारती, इसकी स्थापना 1912 में रविंद्रनाथ ठाकुर ने की है। विश्व भारती की स्थापना किसने? रविंद्रनाथ ठाकुर ने की है। कब? 1912 में।
आगे देखते हैं गदर पार्टी। तो गदर पार्टी की जो स्थापना है वो कब की गई है? 1913 में। गदर पार्टी की स्थापना 1913 में लाला हरदयाल और काशीराम के द्वारा। मेन नाम इसमें लाला हरदयाल का आता है, जो ऑप्शंस में मैक्सिमम टाइम दिया जाता है डिफरेंट एग्जाम्स में। तो लाला हरदयाल और काशीराम के द्वारा 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की गई। हिंदू महासभा, हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में किसके द्वारा? मदन मोहन मालवीय के द्वारा की गई है हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में। Home rule league, home rule league की स्थापना 1916 में तिलक एवं एनी बेसेंट ने की थी। होम रूल लीग की स्थापना 1916 में तिलक एवं एनी बेसेंट ने की थी। Women's India association, women's India तो वुमेन्स इंडिया एसोसिएशन की स्थापना 1917 में लेडी सदाशिव अय्यर ने की है, लेडी सदाशिव अय्यर ने। खिलाफत आंदोलन जो है 1919 में अली बंधु द्वारा शुरू किया गया था। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन की स्थापना 1920 में एन एम जोशी के द्वारा की गई थी। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन की स्थापना 1920 में एन एम जोशी ने की थी, इंपॉर्टेंट है ये। स्वराज पार्टी 1923 में किसके द्वारा स्थापित की गई थी? मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा। स्वराज पार्टी 1923 में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन। तो हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में शचीन्द्र सन्याल ने की थी। हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने? सचिंद्र सन्याल ने कब की है? 1924 में। नेक्स्ट देखते हैं बहिष्कृत हितकारिणी सभा। बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना 1924 में की गई थी बी आर अंबेडकर के द्वारा। ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीटेडली पूछा गया है। फिर है राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जो है उसकी स्थापना 1925 में डॉक्टर हेडगेवार ने की है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना 1925 में डॉक्टर हेडगेवार ने की है। नौजवान सभा की स्थापना 1926 में भगत सिंह, छबीलदास और यशपाल। तो नौजवान जो सभा थी उसकी स्थापना 1926 में किसके द्वारा की गई है? भगत सिंह, छबीलदास और यशपाल के द्वारा की गई है। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन। तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की अगर हम बात करें तो 1928 में भगत सिंह के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है खुदाई खिदमतगार। तो खुदाई खिदमतगार जो संस्था थी इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? अब्दुल गफ्फार खान के द्वारा। कब? 1930 में। खुदाई खिदमतगार की स्थापना 1930 में अब्दुल गफ्फार खां के द्वारा की गई थी। हरिजन सेवक संघ, तो इसकी स्थापना 1932 में महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी पुणे में। हरिजन सेवक संघ की बात कर रहे हैं तो पुणे में इसकी स्थापना 1932 में महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी।
स्वतंत्र श्रमिक पार्टी की बात करें तो 1936 में बी आर अंबेडकर के द्वारा इसकी स्थापना की गई है। स्वतंत्र श्रमिक पार्टी 1936 में B R Ambedkar. Forward Bloc की स्थापना 1939 में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा की गई थी। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना 1942 में 1942 में रास बिहारी बोस के द्वारा। आज़ाद हिंद फौज 1942 में रास बिहारी बोस के द्वारा स्थापना की गई थी। आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना 1943 में सुभाष चंद्र बोस ने की है। आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना 1943 में किसने की है? सुभाष चंद्र बोस ने। इस वीडियो में इतना ही।